अल्वेकुम वहले मतुल्ला बरकातु तक कैसे है आप सब मैं अल्हम्दिल्ला आप लोग के दौासे बहुत अच्छे उम्मित कर थी हुआ हुआ है तो जी हमारी जुमार अल्टी स्ट्रेट फुर्जाइका की उम्रा जा रही है उम्रा की शॉपिंग मी बहुत जोरो शोरो से हो रही है तैयारिया भी जोरो शोरो से हो रही है लेकिन एक चीज़ आप लोगों से पूछना चाहते हुआ है उम्रा यह हज कर जाते है गुनाओं की माफी मागने अल्ला की घर का दीदार करने दौाय मागने मतलब कि इन शॉट के हम जो है हमारे जिन्दे के एक नई चाप्टर जो हो शुरू करते है क्योंकि मुस्ली उम्रा और हज इंसाल अपने जिम्मेदारी को जब जिम्मेदारी से खतम हो जाता है यह एक level एक stage पर पहुँच जाते है mostly हर कोई नहीं मुस्ली वो तब जाते है क्योंकि वो अपने गुनाओं की माफी मागना चाहते है वो अपने sense से clear होना चाहते है sense मतलब जो गुना इंग्लिशे बोलते है ठीक है उम्रा यह हज को तो लोग गुमने नहीं जाते है सो मैंने यह चीज़ सुना है और देखा भी है जो लोग उम्रा जाते है उम्रा यह हज को जाते है वो लोग को माफ करते हैं माफी तलाबी परके जाते है कि मैं मेरे जादर कोई गुना हुआ तो माफ करते हैं दिल लुखाया है एक मतला पैसा आ गा तो लोगों दिखाना पड़ाएगा कभी उम्र जा का यहीं तो वे एक टैग लगाना है ऐसा है कि कि आच्छों की शादियों में लोगों के मूँ बंद करवाने के लिए लोग को दिखाने के लिए कि मेरा पती मेरे साथ है तब शम्षु अंकल चाहिए शम्षु अंकल मतलब हमारे जुमर वाले आंटी के हजबन के नम शम्षु है तो शम्षु अंकल चाहिए कि समाज में लोगों का मुँँ बंद करवाना है रिश्यदारों को बच्चो के सस्राल वालों का मुँद करवाना है तो इसलिए हजबन चाहिए लेकिन जब उम्रा जाते हैं हजबन ने चाहिए मेक अप क्यों करती है उसका बहाना देने के लिए शम्षु अंकल चाहिए शम्षु अंकल ने बोला है कि आन्टी जी को तयार होने के लिए श्रमशो अंकल और आन्टी जी जो है वो एक साफ है और इसका धिंडोना जो है यह लोग पीटते हैं लेकिन बातों बाते हो बोलते हैं कि चोर जाए न चोरी करने के बात चोर भी अपने एक छाप चोर जाता है यह मेरे सब्सक्राइबर भिष्य करों फाप्र-जैन्ई के व्लोग में नूर औलगो सेकों करेंद करें और दो अर्म के दूए है। लिए शम्षू अंकल की लिए कबाब बनाना जाता है शम्षू अंकल के लिए जो जुमर वाली आंटी जी जो निकालके महंदीं विंदी लगा के नई दुलहन के बनती है शम्षु अंकल के लिए यहाना वो किस क्या जाताै लेकिन उम्रा ऑबा के टाइम पिट मेह समस्षु अंकल हो जाते हैं ब्च ओ आहता अबा अबा है अबा लेकिन अबबा है तो किधर है और अबबा है तो उम्रा पर क्यों नहीं है अब कलके शिरु भाई के व्लोग में, शिरु भाई अबबा के रूंपी बैठके वो लोग कैरम खेल रहे थे और पूरा एक भाषन, एक भाषन जो है 15-20 मिट का एक अच्छा खासा भाषन जो है शिरु भाई और रियास के तो गलती थी लेकिन उस गलती वोबर 15-20 मिट का अच्छा हासा भाषन देके वी गूष कमा लिया शिरु भाई लेकिन वह लोग जाए भाषन देता जो हैं कमरे में थे तो शम्शु अंकल कमने में क्यों नहीं थे, क्योंकि वो लोग अगर हॉल में व्लॉग करते हैं, तो शम्शु अंकल को चलो माल लिया, कैमेरा में आना पसंद नहीं है, ऐलेज्ज है कैमेरा से, तो शम्शु अंकल जो कैमेरा में नहीं आते हैं, अपने रूम में बैठे रहत है तो जब केरब खेल ले थे शम्ष्य अंकल के रूम पे तो शम्ष्य अंकल क्यूं नहीं है क्यों कि वो subscribe कर भाने हRIPनी के कोशिश करो लेकिन जूठ сделать दिने अपना लंग दिखाई देता है तो यह तो हमको पता चल ही गया कि शमशो अंकल तुम लों के साथ क्यों नहीं रहते है और शमशो अंकल इसलिए तुम लों के साथ नहीं रहते यह जो तुम्हों के चिल गोज़ेपना जो है ना कूटनीती पन है तो तुम लोग जो कूटनीती में माहीर होना शम्षू अंकल का दिल है न भूखत बरा है शम्षू अंकल का जो दिल नहीं होते है जी नहीं है जो भी चीज था तुम लोग के बीच में क्यों छोड़ा क्यों नीच रहा वो तो बहुत परसनल बात है लेकिन मेरे खयाल से अगर उम्रा जारी हो तुम तो जिस शोहर क्या नाम सर्नीम अभी भी तुम लगाती हो मुंताज रॉक शेख सर्नीम भी शेख जो इस शम्रा उकल कल लगाती हो या फिर तुमको फट्वच बेटे जिससे मिले यानि कि शम्रा उंकर से अभी भी माशाईलला से अच्छी उनकी फिगर है भई डाक कॉंप्रेशन है बड़ उनका फिजिक बहुत अच्छा है अटे गटे है जिस बाप से उसके दो अला तुमको मिले हैं दोनों वेटे तुम्हारे बुरापे का सहारा है और जिस बाप के बदोले तुमको ये खांदार मिले हैं लगा के भई उम्रा के टाइम पेटलिस उस इंसान के साथ तुम्हारा जो भी गिला शीक्वा था वो खतम करके माफ करके माफी तलावी तुम करके भी शमशु अंकल को लेके जाना चाहिए था कि जिस इंसान ने जब तुम कुछ भी नहीं थी तब अगर तुम्हारा हाथ थामा तुमको दो वक्त का खाना खिलाया सालों साल तक उस नाम के सहारे उस इंसान के नाम के सहारे जो है तुम रही अब तक तुम रह रही हो उसी इंसान के उलादों के सहारे जो है तुम जी र यह अगर अबबा है तो अबबा कहा है तो यह सरस को रखने के लिए लोको मुन करवाना और अपने इनको यादाते हैं यह छो आपको इनको अपना खर्चाग करके शमश्य आउनकल को देना होता है तब इनको अबब नहीं पूरे घर में अगर शम्षिन अंकल को कोई भी सेलyasलिय प्यार करताया है या फिस खोंकल किसी की बात मानता है यो थो है झालिय पर यख़ आते है uelाग तो सौ भी नयाएं कि onton धरते से वहादे हैं जिए अंकल की खोस्तीन रगा सबत्युकर शायए परी संहलेबदों कि बड़ कहीना कहीना उसमें सहम्छंव अंकल की छाप है lecture 6 चावी हद तक इस्तिमाल किया, नाजिया अपने चैनल को डाउन करवा के स्ट्रीट फोर जाइका को देखते हैं, यह सारे एक ही चैसे हैं, जितने भी है ना बाप, बेटा, बेटी, यह जितने भी है ना मुंताज, अंटी, वो लों के, मुंताज, अंटी, शन्स, और परसनल जिन से बात करोगे ना एक दिम परसनल लेवल पे तब आपको पता चलेगा कि इनकी रिष्टों का अंदर कितिना खटास है यह तो आपको मालूम नहीं मैं तो बार बार बोल दी हूँ खेर मेरे पास कोई प्रूव नहीं है और है भी तो मैं वह दिखा नहीं सकते कि कि इसने मुझे भरोसा किया है लेकिन वक्त बहुत बड़ा बल्वान है और वक्त इसका जवाब जरूर देगा जो चीज़ने बोल दी हूँ उसका जवाब भी वक्त ही देगा तो चले आज का व्लोग मैं यहीं पेयान करते हूँ फिल्मिन टेग नहीं व्लोग के साथ तब त इस महलत के लिए आपको कुछ नहीं करने बस एक लाइक दबा देना है और इस वीडियो की रिगार्डिंग आपका क्या पॉइंट भी है अगर मेरे पॉइंट भी से मैश होता है या ना भी होता है कमेंट करके जरूर बताईए और मेरा वीडियो अगर आपको सच में आया हो तो सबस्क्राइब कर लो आइनो कि आपको पसंद आने वाला है कि मुझे ऐसे कमेंट मिलते रहते हैं कि आपका व्लोग फर्स टाइम देखा रो मुझे बहुर अच्छा लगा तो सबस्क्राइब कर लो यारे सुब आरब आना चाना घर का मैंबर बन जाओ तो आपके लिफला आला हाफिस